अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरा नाम डॉक्टर आसिम है और आज हम जिस मेडिसिन का रिव्यू करने जा रहे हैं उसका नाम है Ventolin. Ventolin का केमिकल फार्मूला salbutamol है। ये मार्केट में two M G, four M G syrup और इन्हेलर फॉर्म में अवेलेबल है। जीएस की कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करती है। आइए देखते हैं कि Ventolin किन किन मकासद के लिए इस्तेमाल होती है। सबसे पहले अस्थमा, जो सांस के मरीज़ हैं वो उसको इस्तेमाल करते हैं। क्रोनिक ब्रोंकाइटिस उसमें इस्तेमाल होती है। एम्फिसीमा, जिनको सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, उनमें हम इसका इस्तेमाल करते हैं। अब इसका मैकेनिज्म ऑफ Action, ये लंग्स में बीटा टू रिसेप्टर को स्टिमुलेट करती है और ब्रोंकल मसल को रिलैक्स करती है, जिसकी वजह से ब्रोंकोडायलेटर इफेक्ट पैदा होता है और सांस लेने में आसानी पैदा होती है। इसकी जो क्लास है वो शॉर्ट एक्टिंग ब्रोंकोडायलेटर है। अब इसकी डोज, अडल्ट में जिसकी डोज है वो टू से four M G twice a day, यानी दिन में दो दफ़ा इसको इस्तेमाल करते हैं। वो पेशेंट वो पेशेंट जिनकी उम्र सत्रह साल से ज़्यादा होती है उनको अडल्ट कहते हैं। चिल्ड्रन में जो बारह साल से कम उम्र बच्चे हैं उनमें इसकी dose one to two M G दिन में दो दफ़ा दो दफ़ा है। अब जो पेशेंट इसको इन्हेलर फॉर्म इस्तेमाल करते हैं वो हर चार से छः घंटे बाद एक या दो दफ़ा इसको इनहेल करें ताकि सांस लेने में आसानी पैदा हो। अब इसके side effects, हेडेक, सर में दर्द, ड्राई माउथ, मुंह का खुश्क हो जाना, ट्रिमर या चक्कर वगैरह आना, वॉमिटिंग, लॉस ऑफ एपिटाइट, भूख का ना लगना और टैकीकार्डिया यानी दिल की धड़कन ज़्यादा होना, ये इसके side effects है जो कॉमन side effects हैं इसके। इसलिए जब भी इस, इस तरह के side effects पैदा हों तो फ़ौरन अपने डॉक्टर से राब्ता करें। आइए देखते हैं कि इन्हेलर को इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है। सबसे पहले इसको तीन से चार दफ़ा अच्छी तरह हिलाएं, शेक करें इस्तेमाल करने से पहले। नंबर दो स्टेप क्या है कि उसका कैप उतारें इन्हेलर का। नंबर तीन, आस्ता आस्ता मुकम्मल तौर पे सांस बाहर को निकालें।
नंबर चार, इन्हेलर को मुंह में रखें और दांतों को बंद करें और मुंह बंद कर लें। नंबर पाँच पे सांस को आहिस्ता आहिस्ता अंदर को खींचें और इन्हेलर को एक दफ़ा प्रेस करें, फिर सांस को मुकम्मल तौर पे अंदर की तरफ ले जाएं। नंबर छः, इन्हेलर को मुंह से बाहर निकालें और 10 सेकंड के लिए मुंह को बंद कर लें और और बाद में सारा सांस बाहर निकाल दें। ये ये है एक दफ़ा इस्तेमाल करने का तरीका। अगर दोबारा इस्तेमाल करना है तो एक मिनट के वक्फे के बाद दोबारा यही अमल को दोहराएँ। ये इसका सही तरीका है इस्तेमाल करने का। अब कॉन्ट्राइंडिकेशंस, किन किन पेशेंट में इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए Ventolin को। कार्डियक टैकीकार्डिया का जिनको मसला हो उनमें इसको इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। अब स्टोरेज, इसको हमेशा 30 डिग्री सेंटीग्रेड से बिलो स्टोर करना चाहिए। नमी और लाइट से बचाना चाहिए और बच्चों की पहुंच से दूर रखना चाहिए। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।